अगर आप भी गूगल अकाउंट या फिर क्रोम ब्राउजर के अंदर अपने पासवर्ड को ये सोच के सेव करके रखते हैं कि फ्यूचर में अगर आप अपना पासवर्ड भूल भी जाएं तो आप गूगल अकाउंट या फिर क्रोम ब्राउजर के अंदर उसे सेव पासवर्ड को यूज करके अपने किसी भी अकाउंट के अंदर लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन क्या आपने सोचा है कि वो पासवर्ड कहीं पे कॉम्प्रोमाइज हो सकता है या फिर वो लीक हो सकता है और आपको उसका पता कैसे लगेगा? तो इस वीडियो में मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बताऊंगा जिससे आप ये जान पाएंगे कि आपका पासवर्ड कहीं पे कॉम्प्रोमाइज तो नहीं हुआ है, कहीं पे आपका पासवर्ड लीक तो नहीं हुआ है। तो ये सिंपल से स्टेप्स फॉलो करके आप ये चीजें जान सकते हैं। और ये वीडियो उन लोगों तक जरूर शेयर करिए जो अपने पासवर्ड्स को गूगल के अंदर सेव करके रखते हैं।
तो अगर आप ब्राउजिंग के लिए क्रोम ब्राउजर यूज करते हैं तो उसके अंदर आपको जाना है। ब्राउजर में जाने के बाद राइट कॉर्नर में थ्री डॉट के ऊपर टैप करके आपको यहाँ पे सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद अगर आपने अपनी जीमेल आईडी से क्रोम के अंदर लॉगिन कर रखा है तो ठीक है, अदरवाइज आपको ये लॉगिन करना होगा। उसके बाद आपको Password Manager के ऊपर टैप करना होगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है, नीचे देखेंगे तो पासवर्ड चेकअप का, इस ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है। यहाँ पे ये कुछ सेकंड्स लेगा और उसके बाद आपके सामने आपके जितने भी पासवर्ड्स हैं उसके अंदर ये कैटेगरी वाइज उसको बांट देगा और यहाँ पे दिखाएगा कि अगर आपके पासवर्ड जो हैं वो लीक हुए हैं या फिर कंप्रोमाइज हुए हैं तो वही यहाँ पे आपको दिखा देगा। और उन लिस्ट को आप ओपन करके भी देख सकते हैं कि किस किस वेबसाइट पे जो भी आपने लॉगिन या फिर अपने पासवर्ड को सेव करके रखा हुआ था, आपको उन वेबसाइट्स की लिस्ट मिल जाएगी जिन पे आपका पासवर्ड या फिर आईडी जो है वो कॉम्प्रोमाइज हुआ है, आपकी जो आईडी पासवर्ड है वो लीक हुआ है। आपको उन वेबसाइट पर जाकर उन पासवर्ड्स को चेंज करना होगा या फिर उनको रिमूव करना होगा। इसके अलावा आप अपने गूगल के माई अकाउंट में जाके भी ये चीज़ चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी का, इसके ऊपर आप टैप करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है रीसेंट सिक्योरिटी एक्टिविटी, इसके ऊपर आप टैप करके ये चीज़ इजीली जान पाएंगे। यहाँ पे वही सेम लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगी।